ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और एक बार फिर से बात करते हैं बाबोसा की। बाबोसा की स्मृति में आज बेहद खास कार्यक्रम रखा गया है बिरला ऑडिटोरियम में, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू शिरकत कर रहे हैं। बीजेपी के और बाकी दलों के संगठनों के कई दिग्गज इस कार्यक्रम में शरीक हुए हैं। तो bhairon singh shekhawat की स्मृति में ये व्याख्यान कार्यक्रम है। तीन बार राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे तो कई ऐसे बड़े फैसले लिए जिससे न केवल सरकार को मजबूती मिली, संगठन को मजबूती मिली, बल्कि समाज के सरोकारों को भी, उनके मुद्दों को भी मजबूती मिली। और एक छोटी सी जगह से निकल करके अपनी विलक्षण प्रतिभा की वजह से, अपने सियासी दांव पेच की वजह से वो उपराष्ट्रपति तक का सफर भी तय करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर बीजेपी को राजस्थान में मजबूती मिली तो उसके पीछे bhairon singh shekhawat सबसे बड़ी भूमिका में दिखते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी भी उनकी इस काबिलियत की वजह से, उनकी इस कला की वजह से, उनके जुझारूपन की वजह से उनको बहुत मानते थे। जब भी अटल बिहारी वाजपेयी राजस्थान आते थे तो bhairon singh shekhawat के घर पर रुकते थे। और आज भी bhairon singh shekhawat को नमन किया जाता है। जब जब बीजेपी के इतिहास को यहां पर देखा जाता है तब bhairon singh shekhawat का नाम सबसे पहले आता है। तो ओम प्रकाश माथुर इस वक्त संबोधित करते हुए।
माननीय वेंकैया जी, हमारी विधानसभा के अध्यक्ष आदरणीय जोशी साहब, नेता प्रतिपक्ष आदरणीय गुलाब जी, नरपत सिंह जी और उपस्थित सज्जनों, माताओं, बहनों, जैसा अभिमन्यु ने प्रारंभ में परिचय दिया और मेरे को भैरव सिंह जी के बारे में बोलना मेरे लिए बहुत कठिन विषय है। ये मैं ये कह सकता हूं, संयम, संपर्क और स्नेह, ये तीन अगर सीख मैंने ली है तो श्रद्धेय भैरव सिंह जी से ली है। मैं किसान संघ का काम करता था और उसी दिनों नाइनटीन एटी टू में हमने एक जीरा आंदोलन किया था और भैरव सिंह जी ऐसे ढूंढते रहते थे। बड़ा सफल आंदोलन हुआ और उसी समय उन्होंने हमारे प्रचारक थे जो दिवंगत हो गए, लक्ष्मण सिंह जी को बुलाया। उन्होंने कहा कि मुझे इस जवान से मिलाओ।
और माननीय लक्ष्मण सिंह जी और सोहन सिंह जी ने मुझे एक तरह से आदेश दिया कि भैरू सिंह जी बुलाए, तुम सामने रहते हो, सी फिफ्टी वन में जो अभी कार्यालय हमारा, वहाँ भैरू सिंह जी रहते थे और मैं चौमुहा चौराहे पे एक गैरेज में रहता था, किसान संघ का कार्यालय था। शाम को उनके साथ उठना बैठना हुआ। साहब के चुनाव में मुझे उन्होंने पहला टेस्ट किया। उन्होंने कहा ये जो पाली और जालोर लोकसभा सीट है, इनमें सोलह सीट है, लेकिन हम लोग इसमें ज्यादा जीतते नहीं है, थोड़े ढंग के नाम निकालो। मैंने कहा मेरा विषय नहीं, नहीं फिर भी ढूंढ के लाओ कौन कौन जिले में उस क्षेत्र में ठीक है। संयोग ऐसा बना, कुछ नाम बैठे साथ बैठे, और पहली बार यानी लगभग तेरह सीट हम वहां जीत करके आए। और उसी दिन उनके दिमाग में बैठ गया कि इस व्यक्ति को राजनीति में लाना चाहिए। मैं तो संघ के काम के लिए निकला था, लेकिन चौरासी के बयासी से परीक्षा करते करते नवासी में ला करके मुझे राजनीतिक क्षेत्र में दिया। तो मैं ये कह सकता हूं कि मुझे अगर राजनीतिक क्षेत्र की ए बी सी डी किसी से सीखने को मिली तो श्रद्धेय bhairon singh shekhawat से मिली। जीवन में सरलता, अपने काम के प्रति निष्ठा, अपने विचारों के प्रति कर्मठता। उस काल में इक्यावन में चुनाव में जब सिर्फ जनसंख्या आठ एम एल ए जीते, अभी जैसा अभिमन्यु ने बताया, और जागीरी उन्मूलन का केंद्र में प्रस्ताव पास हुआ, कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, जनसंघ ने समर्थन किया। सारे के सारे एक विशेष समुदाय के थे, लेकिन भैरू सिंह जी अपने विचारों से प्रतिबद्ध थे। उन्होंने कहा मेरी पार्टी ने समर्थन किया है, मैं भी समर्थन करूं। छह छोड़ गए लेकिन भैरू सिंह जी बचे रहे और एक जगत सिंह जी झाला बचे रहे, इसीलिए भैरू सिंह जी भैरू सिंह जी हो गए। पहले जीवन में उन्होंने परीक्षा दी और सहजता इतनी, मुझे तो उनके साथ बहुत काम करने का मौका मिला है। हंसी से, मजाक से, विपक्षी दल के लोग होंगे उनके साथ भी घुलना मिलना, नए लोग होंगे उनके साथ भी घुलना मिला। नब्बे तिरानवे में मिली जुली सरकारें चली, मेरे जैसा नया जवान मिली जुली सरकार में कैसे काम करना, कार्यकर्ताओं को कैसे संभाल करना, इतना विराट व्यक्तित्व होने बाद भी, यानी मैं कह सकता हूं कि जनसंघ की प्रारंभिक टीम अटल जी, आडवाणी जी और भैरव सिंह जी, जिन्होंने जनसंघ रूपी बीज को इतना विराट वट वृक्ष बनाया, उसके जीवन में ऐसी सरलता, मैंने ऐसी सहजता देखी। कोई भी नाराज से नाराज व्यक्ति भी उनके पास जाता, बैठ के खुश होके जाता था। और आज जो ये राजस्थान में हम देख रहे हैं दृश्य, या जो अभी कहते हुए उपराष्ट्रपति तक पहुंचे, गजब का ही उनका व्यक्तित्व था। कभी उनके पास गया कोई नाराज होके नहीं गया, और गुस्से से भी गया, लड़ने भी गया तो बात करते करते वो राजी होकर के ही गया। इसलिए मेरे जीवन में किस्से बहुत है उनको कहने के लिए। मैं तो चाहता हूं, आज पहली बार मैं इस कार्यक्रम में उपस्थित हुआ हूं, सामने तो कई बार बैठा, लेकिन मैं अभिमन्यु से कहूंगा ये मेहनती लड़का है, उनके जीवन के संस्मरण के बारे में एक पुस्तक लिखनी चाहिए। किस प्रकार से पार्टी को उन्होंने खड़ा किया है, यानी पांच पांच छह छह दिन तक लगातार कार से ट्रेवल करना, उस उम्र में भी कहीं जीवन में निराशा नहीं। और ऐसी जीवन में कई बार उनके परीक्षाएं आई, लेकिन उस परीक्षा में सदैव पार्टी को, और सबसे उठ करके, व्यक्ति से उठ के, परिवार से उठ के, समाज से उठ के, जाति से उठ के, मेरी पार्टी क्या चाहती है उस आधार पर आगे बढ़े वो। और आज जो कुछ मैं कह रहा हूं, मैं जो कुछ सीखा हूं, या राजनीति में जो कुछ मुझे आज ये स्थान मिला है, जो मेरे बारे में अभी बताया, वो स्थान मात्र मात्र एक श्रेय जाता है श्रद्धेय भैरव सिंह जी शेखावत को। और इसलिए मैं एक बार पुनः स्मरण स्मरण करते हुए मैं चाहूंगा कि हम सब लोगों के लिए भैरव सिंह जी प्रेरणादायक रहे, राजस्थान के लिए सर्वमान्य लीडर रहे। यानी मैंने ऐसे ऐसे कार्यकर्ता देखे हैं, दूर से उनको देखते ही पता नहीं अस्सी साल के बूढ़े के मन में स्वाभाविक रूप से जोश आ जाता था। वो उनकी सिर्फ आत्मीयता थी, उनकी मिलनसारिता थी। मुख्यमंत्री रहते हुए भी मैंने कभी नहीं देखा कि उनका ड्राइंग रूम में कोई एकाधी सीट भी बची हुई हो। हर समय ड्राइंग रूम भरा रहता था। कई बार मैं उनसे पूछता भी सही कि आप इतना लोगों के बीच में पीछे बैठे रहते हो, लेकिन आखिर आप अपना मुख्यमंत्री वाला काम कैसे करते हो? कि वो तो रात को करता हूं। चुनाव योजना आयोग की बैठक में भी जाते थे, कोई बहुत ज्यादा अध्ययन नहीं था, लेकिन प्रैक्टिकल अध्ययन इतना था कि योजना आयोग में जितने लोग उपस्थित थे सारी बातें भैरव सिंह जी जो कहते थे योजना आयोग को भी लागू करनी पड़ती थी। ऐसा व्यक्तित्व भैरव सिंह जी शेखावत का था।
और इसलिए सब अवसर पर श्रद्धेय वेंकैया जी पधारे हैं। हम सबका स्वाभाविक मन रहेगा कि वेंकैया जी अधिकतर, क्योंकि वेंकैया जी ने भी उनके साथ बहुत काम किया है, उन्हें हम सब सुने। इतनी बात कह के मैं मेरी बात को विराम करता हूँ।
तो ओम माथुर, सी पी जोशी, ये तमाम दिग्गज और गुलाब चंद कटारिया को भी आप देख सकते हैं। ये सभी इस व्याख्यान में शिरकत करने के लिए बिरला ऑडिटोरियम में इस खास कार्यक्रम में मौजूद हैं। आप गुलाब चंद कटारिया बोलने जा रहे हैं।
आज की इस व्याख्यान माला में
तो अभी ओम प्रकाश माथुर को आप सुन रहे थे।
हमारे सबके आग्रह से हमारे इस कार्यक्रम में पधारे आदरणीय भारत के उपराष्ट्रपति महामहिम वेंकैया जी, राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष, जिन्होंने और हमने भैरव सिंह जी को विधानसभा के ऊपर तर्क करते हुए देखा है और आज हमारे आग्रह से विधानसभा के उपाध्यक्ष सी पी जोशी साहब भी पधारे, मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आदरणीय ओम जी भाई साहब, नरपत सिंह जी, पधारे हुए सभी भाई और बहनों, bhairon singh shekhawat को जिस रूप में मैंने देखा और मैंने समझा, मैं सोचता हूँ विचारधारा के लिए इस प्रकार कमिटेड आदमी दुनिया में गिने चुने लोग मिलते हैं, जिसने अपनी विचारधारा के लिए अपना सब कुछ दाव पे लगाया। मैं सोचता हूँ जागीरदारी उन्मूलन का जब कानून पास विधानसभा में आठ कुल जनसंघ के एम एल ए जीत के आए थे, आठ में से छह ने विद्रोह कर दिया। स्वयं डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यहाँ आए और यहाँ आकर के कहा कि जो जाना चाहे वो चला जाए, जो रहना चाहे वो रहे। इस बात को राजस्थान में केवल दो व्यक्तियों ने, जिसमें भैरव सिंह जी नंबर एक पर थे और जगत सिंह जी झाला नंबर दो पे थे, यह पहला टेस्ट दिया उस व्यक्ति ने अपने मन की भावनाओं का, अपने विचारों का और अपनी पार्टी की प्रतिबद्धता का। दूसरा उस व्यक्ति ने जिसमें हम लोगों को प्रेरित किया, सती प्रथा के बारे में जिस प्रकार का बवेला राजस्थान में खड़ा हुआ, लेकिन उस व्यक्ति ने इस बात पर जो स्टैंड लिया कि मैं इसको जिस सीमा तक मानता हूं उतना ही मानता हूं, और उसके कारण से अटल जी की आम सभा में जोधपुर में जो हंगामा हुआ, उसके बाद भी उस व्यक्ति ने इस बात की चिंता नहीं की मुझसे कौन नाराज होगा और कौन खुश होगा, लेकिन जो ठीक नहीं है वो ठीक नहीं है, उसकी दबंगता के साथ कह कर के राजनीति में कोई आदमी इन मूल्यों के लिए जिंदा रहा, उसका नाम bhairon singh shekhawat है। bhairon singh shekhawat वो व्यक्ति है जिसने हम जैसे गांव के छोटे गरीब बच्चों को राजनीति में चलना सिखाया, काम करना सिखाया, पार्टी क्या है और पार्टी के लिए हम क्यों हैं, इस बात को पढ़ाया। मैं सोचता हूं जब सत्योत्तर में पहली बार सरकार बनी तो मैं एम एल ए बन के आया था। उस एम एल ए बनकर आने का यह जो लगान का जो विषय था, है ना, पैसा तो केवल पाँच रुपया और दस रुपया हर किसान से इकट्ठा होता था, पर लगान के लिए किसान को कई बार किस प्रकार की जलालत बर्दाश्त करनी पड़ती थी, उसको उस व्यक्ति ने ज़मीन से बर्दाश्त किया और समझ करके पहली बार हिंदुस्तान में अगर किसान का लगान किसी ने माफ किया, उसका नाम bhairon singh shekhawat था। पंडित दीनदयाल उपाध्याय और जनसंघ की अंत्योदय योजना को हिंदुस्तान में सबसे पहले लागू करने वाला कोई व्यक्ति था राजस्थान में, उनका नाम bhairon singh shekhawat था। काम के बदले अनाज योजना में गांवों की तस्वीर बदलने का काम अगर किसी ने किया राजस्थान में, उसका नाम bhairon singh shekhawat. चौरानवे में शिक्षा मंत्री था और वो दिल्ली की बैठक से आए थे। उन्होंने कहा गुलाब जी मुझे शिक्षा मंत्री था, मुझे बुलाया, गुलाब जी मुझे बहुत अफसोस, मैं जिस मीटिंग में गया था मुख्यमंत्रियों को, सब लोग राजस्थान अनपढ़ है, अड़तीस।
तो bhairon singh shekhawat कैसी शख्सियत थे, क्या उनका स्टाइल था काम करने का, कैसे उन्होंने पार्टी के लिए, संगठन के लिए काम किया, उन तमाम चीजों पर प्रकाश।